हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है MrTechEr चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कितना जबरदस्त गजब का अमेजिंग वॉलपेपर मैंने सेट किया हुआ है। इस तरीके से आप भी अपने मोबाइल में ऐसे गजब के वॉलपेपर सेट कर सकते हैं, जिसे देखने के बाद हर कोई आपसे पूछेगा कि भाई आपने ये कौन सी एप्लीकेशन आपने मोबाइल में सेट की है, हमें भी इस एप्लीकेशन के बारे में बता दो। दोस्तों, ये तो सिर्फ एक डेमो है, इसके अलावा और भी ऐसे बहुत सारे ऐसे live wallpaper है जिन्हें देखने के बाद हर कोई आपके पीछे पड़ जाएगा और आप भी इंप्रेस हो जाएंगे हंड्रेड वन परसेंट सारे वॉलपेपर को देखकर। दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि ऐसे वॉलपेपर आपको अपने मोबाइल में कैसे सेट करने हैं और कहां से डाउनलोड करने हैं, तो आज की इस वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम मोहसिन और आप देख रहे हैं MrTechEr यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं ये एप्लीकेशन आपके मोबाइल में भी काम करे तो सबसे पहले हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर दें और साथ ही साथ MrTechEr चैनल को SUBSCRIBE करें, बराबर में बेल आइकन आएगा उसे ऑल पर सेट कर दें ताकि आने वाली ऐसी डेली यूजफुल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें और आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बढ़ लेते हैं एप्लीकेशन की ओर। एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एप्लीकेशन को आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद सिंपल है, जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप, यहाँ पर ये लोडिंग चल रही है, हंड्रेड परसेंट लोडिंग चलने देते हैं। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट लोडिंग होने के बाद यहाँ पर इसे ऐड को कट कर देना है। कट करने के बाद आपके सामने इस तरीके के ऑप्शन आएंगे, आपको सेट वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको बहुत सारे वॉलपेपर जो है दिखाई देने वाले हैं। जो भी वॉलपेपर आपको सेट करना है तो आपको यहाँ से अनलॉक करना होगा पहले। तो मुझे यहाँ पर डायमंड वाला वॉलपेपर सेट करना है तो यहाँ से अनलॉक कर लेता हूँ। यहाँ पर ये थीम डाउनलोड होने देते हैं, ये हंड्रेड परसेंट थीम डाउनलोड होगी, उसके बाद ही ये वॉलपेपर आपके मोबाइल में सेट होगा। तो देख लेते हैं हम, यहाँ से इसे कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ पर जैसे ही ये हंड्रेड परसेंट डाउनलोड हो जाता है, उसके बाद अप्लाई के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ से आपको टच इफेक्ट, ओवरले इफेक्ट्स यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं देख लेता हूँ टच इफेक्ट, आपको भी अपने हिसाब से यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट कर लेना है। जो भी टच इफेक्ट आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से बहुत सारे टच इफेक्ट होंगे, आपको अपने हिसाब से इसे सेट कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ से मैं सिर्फ आपको डेमो दिखा देता हूँ, देख पा रहे हैं आप। अब उसके बाद यहाँ पर मुझे अप्लाई कर देना है।
अप्लाई करने के बाद सेट एज होम स्क्रीन पर करना है मुझे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये होम स्क्रीन पर सेट हो चुका है और मैं इसे चला के देख लेता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं ये बढ़िया तरीके से बहुत ही ज़बरदस्त लुक दे रहा है मेरे मोबाइल को। इसी तरीके से आप भी अपने मोबाइल में इस वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं और इसके साथ ही साथ और भी वॉलपेपर है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से आप और भी वॉलपेपर को यहाँ से अनलॉक करके डायरेक्टली अपने मोबाइल में अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से इस वाले को अनलॉक कीजिएगा। इसी तरीके से ये भी वैसे ही अप्लाई होगा जैसे कि मैंने डायमंड वाला किया था। इसी तरीके से थीम डाउनलोड होगी और यहाँ से अप्लाई करके डायरेक्टली इसे अप्लाई अपने वॉलपेपर पर कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये एप्लीकेशन और ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये एप्लीकेशन और ये वीडियो पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को शेयर करें। Thank you friends, thanks for watching.